जय हिंद फ्रेंड्स, मैं राहुल बंजारे स्वागत करता हूं आपका AR DEFENCE CLASS में। दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज का वीडियो जो है वो SSC CGL का सिलेबस के ऊपर बनाया गया है दोस्तों। क्योंकि कई भाइयों का कहना था कि नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन जो है वो आ चुका है, तो हम इसमें एलिजिबल है भी या नहीं फॉर्म भरने के लिए। तो इसके लिए अब इस वीडियो में पूरा डिटेल्स से बताया गया है दोस्तों कि इसमें कौन फॉर्म भर सकता है या कोई फॉर्म नहीं भर सकता। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और जो जो कैंडिडेट्स, अ, कोस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उनका जो सिलेबस का वीडियो जो आ चुका है, जाकर आप चैनल पे विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन-कौन से सिलेबस यहाँ पे उसमें प्रोवाइड आपको करवाया जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो चलिए हमारा जो वीडियो है SSC CGL 2022 का जो नोटिफिकेशन वो आ चुका है दोस्तों। और नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें आगे देखते हैं, इसमें दिया गया है दोस्तों कि जो SSC CGL का 2022 का नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है, उसमें नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो 20,000 प्लस है दोस्तों। ठीक है, अब हमारी जो सारे भाइयों का कन्फ्यूज़न और सवाल था कि भाई इसमें, अ, डेट कौन सा है कि किस डेट, डेट से हम यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं और कौन सा लास्ट डेट है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आगे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं दोस्तों को अप्लाई डेट हम सात, सात नौ दो हज़ार बाईस से दोस्तों आठ अगस्त अक्टूबर तक यहाँ पे हम कर सकते हैं अप्लाई। और जो लास्ट डेट है वो है 8 अक्टूबर। ठीक है दोस्तों, और जो भी फॉर्म में कुछ और सुधार करना होगा, करेक्शन करना होगा, तो उसमें आप 12 से 13 तारीख तक कर सकते हैं। और जो एग्ज़ाम का डेट जो है दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है वो आपका दिसंबर में कंडक्ट कराया जा सकता है दोस्तों, दिसंबर में। और आप देखते हैं दोस्तों कि कौन-कौन फॉर्म यहाँ पे फिलअप कर सकता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों को जो फॉर्म जो फिलअप कर सकते हैं वो ग्रेजुएशन कर रखा ना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसमें ग्रेजुएशन मांगता है। और देखिए दोस्तों, कई भाइयों का ये कहना था कि ग्रेजुएशन जैसे कि लास्ट ईयर कर रहे हैं तो इसमें हम फॉर्म भर सकते हैं। देखिए भाइयों, इसमें ना अगर आपका रिज़ल्ट 8 अक्टूबर से पहले आ जाता है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, अदरवाइज नहीं कर सकते। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि आज 2000 मतलब 2022 का जो SSC CGL का जो सिलेबस है दोस्तों, उसमें आपको चेंजेस देखने को मिलेगी।
फ्रेंड्स, इस बार जो है आपका मेरिट लिस्ट जो है वो आपके टीयर सेकंड के आधार पर बनेगा दोस्तों। जो आपका टीयर वन जो है, जो टीयर वन जो है आपका दोस्तों, वो सिर्फ आपका क्वालिफाई करना होगा, यानी कि सिर्फ उसमें पास होना होगा दोस्तों। और आपका मेरिट लिस्ट जो है दोस्तों, मैं आपको बता दूं तो वो आपका टीयर सेकेंड में बनेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपका merit list second merit list जो है आपका सेकेंड टीयर में यहाँ पे बनेगा दोस्तों। ठीक है, और यहाँ पे बता दूं दोस्तों, तो इसमें पास होने के लिए आपको थर्टी परसेंट आनी चाहिए दोस्तों, आपका थर्टी परसेंट होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, इस बार जो है SSC CGL का जो सिलेबस है उसमें बहुत बड़ा यहाँ पे चेंजेस किया गया है दोस्तों। तो उस चेंजेस को यहाँ पे बताने से पहले दोस्तों, जो वीडियो में नया है वो subscribe and comment and share करना ना भूले दोस्तों। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को यहाँ पे शेयर करें दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे वीडियो में स्टार्ट आगे बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है वह कितने टीयर में एग्ज़ाम होता है, वो आप जानते ही होंगे दोस्तों, दो टीयर में एग्ज़ाम होता है, पहला टीयर एंड सेकेंड टीयर। ठीक, और आगे बढ़ते दोस्तों, यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले आपका फर्स्ट टीयर के यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों। जैसा यहाँ पे दिया गया है, जो पहला है रीजनिंग का, उसमें से आपका क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पचास नंबर का। ठीक है दोस्तों, इसमें हर एक घंटा में आपको एक घंटा दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है, हर सेक्शन में, जैसे यहाँ पे आप स्क्रीन में देख ही सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जीए का भी पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर का दोस्तों। अब यहाँ पे मैथ का भी है और इंग्लिश का भी, उनका पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के यहाँ पे रहेगा दोस्तों। और आपको यहाँ पे देख ही सकते हैं यहाँ पे कि टाइम आपको कितना दिया है। ठीक है, तो ये रही बात तो ये पहला टीयर का एग्जाम का। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई चेंज नहीं है दोस्तों, जैसा सिलेबस है ना वैसी सेम जैसा पहले था जो दो हज़ार इक्कीस में सेम है यहाँ पे। और जो चेंजेस आपको किया गया है वो चेंजेस आपका टीयर टू में किया गया है दोस्तों। अब देखते हैं वो चेंजेस यहाँ पे कि क्या क्या चेंजेस किया है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि यहाँ पे देख ही सकते हैं कि ये रहा आपका ईयर वन का, ये रहा वाला। तो इसमें दोस्तों प्रत्येक गलत उत्तर पर आपको आधे अंक काट दिए जाएंगे यहाँ पे। ठीक है, निगेटिव मार्किंग। ठीक, ठीक है दोस्तों, आपके जो टीयर वन के एग्ज़ाम जो है उसमें कोई उसके सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं है दोस्तों। जो मेन चेंजेस है वो आपका टीयर टू में है दोस्तों। तो, तो चलिए यहाँ पे टीयर टू की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो टीयर टू का जो एग्ज़ाम है दोस्तों उसको तीन सेक्शनों में रखा गया है दोस्तों, first section, second section and third section. तो यहाँ पे दिया गया है दोस्तों कि हर सेक्शन में आपको एक घंटे का समय दिया जाएगा दोस्तों। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, फर्स्ट सेक्शन में जो है आपका मैथमेटिकल एबिलिटीज़ है दोस्तों, और दूसरा आपका रीजनिंग, और सेकंड सेक्शन में आपका हो जाएगा इंग्लिश और, और जो जनरल अवेयरनेस, ठीक है दोस्तों। और थर्ड सेक्शन में आपका कंप्यूटर नॉलेज और डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, ठीक है दोस्तों। ये तो तीन सेक्शन में रखा गया है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे तीनों को देखते हैं दोस्तों। टीयर सेकंड का फर्स्ट सेक्शन में दोस्तों आपका मैथ है, मैथ उसमें से आपका तीस क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आप, हर क्वेश्चन आपका तीन अंक का रहेगा दोस्तों, यानी कि तीन, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आप कुल मिला के रीजनिंग और मैथ का साठ क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। आपको टाइम दिया गया है यहाँ पे एक घंटे का। ये बात हो गई टीयर सेकंड का फर्स्ट सेक्शन। और टीयर सेकंड का दोस्तों यहाँ पे गणित का थोड़ा सिलेबस देख लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है दोस्तों कि उसमें नंबर सिस्टम देख लीजिएगा, फंडामेंटल एथलेटिकल ऑपरेशन देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों, बेसिक अलजेब्रा देख लीजिएगा, और जियोमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री दोस्तों, ठीक है दोस्तों, इन सभी को आप यहाँ पे देख लीजिएगा। और दूसरा सेक्शन आपका इंग्लिश का रहेगा दोस्तों। इंग्लिश में आपका पैंतालीस क्वेश्चन और यहाँ पे तीन अंक का हर क्वेश्चन आपका तीन नंबर नंबर का रहेगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस का आपका पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन दोस्तों, कुल मिला के सत्तर क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे एक घंटे का, ठीक है दोस्तों। सेकंड सेक्शन और थर्ड सेक्शन में आपका जो है वो कंप्यूटर रखा गया है, यानी कि बीस क्वेश्चन कंप्यूटर के। और यहाँ पे जो डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट है दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं, जैसे कि इसमें दिया गया है दोस्तों कंप्यूटर का सिलेबस है इसमें, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे सीपीयू क्या है, आउटपुट डिवाइस क्या है दोस्तों, ठीक है, कंप्यूटर मेमोरी क्या है, यहाँ पे सॉफ्टवेयर क्या what is software सब इसमें, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो उसके सिलेबस के बारे में, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया आपका SSC CGL 2022 का सिलेबस दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे आपको आ, कोई भी डाउट रहेगा, कुछ भी यहाँ पे सवाल रहेगा तो आप कमेंट के माध्यम से हमारे तक पहुँचा सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे यहाँ पे मिलते हैं दोस्तों ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।